अब मैं क्या करूं? मैं पहले परमेश्वर की पवित्र अग्नि से भरा हुआ रहता था, पर अब वो नहीं है। मैं उसे खो चुका हूं। दोस्तों, आपका शुक्रिया। मैं हूं डॉक्टर Michael Brown और ये है आस्क मी एनीथिंग, और ये था हमारा आज का प्रश्न। हो सकता है आपका भी यही सवाल होगा और आप भी यही पूछना चाहते होंगे, क्यों है ना? मैं इसका जवाब दूंगा, लेकिन पहले आप अपना सवाल मुझे ऐसे भेज सकते हैं। आप उसे God TV के ईमेल एड्रेस पर भेज सकते हैं, ask at God dot T V पर। अपना और अपने देश का नाम जरूर लिखें। आप अपना सवाल God TV के Facebook पेज पर भी पूछ सकते हैं और इसके लिए लिखें कि ये डॉक्टर ब्राउन के लिए है, या फिर आप उन्हें ट्वीट कर सकते हैं। Twitter पर आप अपना प्रश्न 280 अक्षरों में पूछ सकते हैं और वहां पर ट्वीट करने के लिए हमारा hashtag A M A D R Brown यानी ask me anything doctor Brown का इस्तेमाल करें। ये प्रश्न पूछा है वकीली ने। उम्मीद है मैंने आपके नाम का सही उच्चारण किया है। आपको क्या करना चाहिए? आप परमेश्वर के लिए आग से भरे हुए रहते थे, पर अब उसकी उपस्थिति को महसूस नहीं कर पाते। पहली बात, निश्चय कर ले, मैं आंखों से देखकर नहीं बल्कि विश्वास से चलूंगा। परमेश्वर को आदर दूंगा, उस पर विश्वास रखूंगा, उसकी सेवा करूंगा, परमेश्वर के लिए जीऊंगा, उचित काम करूंगा, चाहे मैं परमेश्वर को महसूस करूं या नहीं। मुझे याद है जब मैं नया विश्वासी बना तो परमेश्वर की उपस्थिति से भरा हुआ रहता था कि जब भी दुआ करता था या वचन को पढ़ता था या चर्च में जाता या आराधना करता था तो पूरे समय उसकी आग को महसूस करता था। फिर ऐसा हुआ कि वो अनुभव मिलना कम हो गया जो नए विश्वासी के रूप में मिला था। मुझे प्रभु की उपस्थिति महसूस नहीं होती थी, जबकि मैं लगातार चर्च में जाता था। आराधना के समय मैं अपनी वर्शिप टीम के साथ ड्रम बजाता था और गीत गाते हुए उसका आनंद महसूस करता था, लेकिन वो आनंद अब गायब था। तो फिर मैंने दुआ की, प्रभु मैं तेरी उपस्थिति को महसूस करना चाहता हूँ। अचानक मैंने प्रभु की नजदीकी को महसूस किया। मैं सच में उसकी उपस्थिति के बिना एक मिनट भी रहना नहीं चाहता था। और फिर क्या हुआ? हमारे पास्टर ने आत्मा से भरकर उस दिन बढ़िया संदेश दिया और वो वचन ये था, प्रभु कहता है मैं सदैव तुम्हारे संग हूँ जगत के अंत तक, चाहे तुम मुझे महसूस करो या नहीं। बूम! मैंने उस वचन को थाम लिया। तो पहली बात, निश्चय कर ले मैं उसके साथ चलूंगा और उस पर विश्वास करूंगा। और दूसरी बात, मैं अपने अंदर वो आग जलाए रखूंगा। मैं उस आग को अपने अंदर जलाए रखूंगा। प्रकाशित वाक्य दो में इफिसुस को यीशु यूं कहता है चौथे वचन में, तूने पहला सा प्रेम छोड़ दिया है, स्मरण कर, मन फिरा और पहले के समान काम कर।
अगर आप सच में वही पहले प्रेम वाली बातों को फिर से दोहराएँगे, प्रभु के साथ एकांत में समय बिताएँगे, हर बाधा डालने वाली बातों को बीच में से दूर रखेंगे, भटकेंगे नहीं, उसके साथ रहेंगे, उसके साथ अधिकतर समय बिताएँगे और अपना समय फालतू की बातों में नहीं बिताएँगे। अपने दिल की गहराई से उसे पुकारेंगे, वचन को पढ़ेंगे और वचन के अनुसार कार्य करेंगे। उन बातों से दूर रहेंगे जो आपको परमेश्वर से दूर करती हैं, तो वो आग फिर से जलने लगेगी। आपके अंदर फिर से वही आवेश जाग जाएगा। परमेश्वर और उसकी उपस्थिति के लिए आपकी रुचि बढ़ती जाएगी और जब आप परमेश्वर के साथ ज्यादा समय बिताएँगे, उतना अधिक वो आपके सख्त दिल के लिए आपको कायल करेगा और फिर आपको आपकी कमियाँ और आपकी शारीरिक बातों का एहसास होगा। तो वापस पहले प्रेम वाले कार्य करें। तीसरी बात, वो बातें, वो चीजें जिन्होंने पहले आपके दिल को कायल किया था, उन्हें दोबारा सुने, उन्हें दोबारा पढ़ें। वो पुरानी चीजें जिन्होंने आपके अंदर इस आग को जागृत किया था, उन्हीं चीजों को फिर से देखें और परमेश्वर को पुकारे, हे परमेश्वर, फिर से मुझमें वही आग भर दे। दोस्त, वो चाहता है आपके अंदर वही आग हमेशा जलती रहे। दुआ करते रहें जब तक वो आग उतर ना जाए। व्यवस्था छह की बात याद रखें, वेदी की अग्नि जलती रहे। दोस्तों, अगर आपको ये प्रसारण अच्छा लगा है तो आप जरूर मेरी वेबसाइट पर जाएं, ask doctor brown dot org पर, A S K D R Brown पर, या फिर आप मेरे साथ फेसबुक पर जुड़ें। हम हर सप्ताह वहां लाखों लोगों से मिलते हैं। मैं चाहता हूं आप इसका हिस्सा बने। मेरी वेबसाइट पर जाएं, ask doctor brown dot org पर, या मेरे साथ फेसबुक पर जुड़ें। फिर मिलेंगे ठीक यहीं पर।
Thank you for watching the program. Dr. Brown is here to answer your questions. If you have something you want to ask, then either email ask at god.tv, tweet hashtag AMADRBrown, or go to the God TV Facebook page. We want to hear your question, so please contact us today.